सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे DLF ने अपने क्वार्टर टू के नंबर डिस्क्लोज कर दिए हैं भाई। तो कैसे रहे हैं क्वार्टर टू के नंबर और इसका जो इम्पैक्ट है वो हमें कैसा देखने को मिलेगा मार्केट क्लोजिंग के बाद रिजल्ट्स आए हैं तो मंडे के दिन तैयार रहना भाई। चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखोगे हम डिस्कस करेंगे इसके जो कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स है इसको लेकर। All figure in rupees crore में दिया गया अभी, ये क्वार्टर एंडेड और यहाँ पर आपको हाफ ईयर एंडेड डाटा देखने को मिलेगा। अगर बात की जाए टोटल इनकम की या टोटल रिवेन्यू की, तो करंट क्वार्टर में जो टोटल इनकम रही है 2180 करोड़ की, जो प्रीवियस में क्या थी भी 1729 और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में 1476 करोड़ की income. Year to year and quarter to quarter इसकी इनकम में हमें जंप देखने को मिल रहा है। तो हाफ ईयर बेसिस पर भी इनकम उनतीस सौ अट्ठानवे करोड़ से उनतालीस सौ दस करोड़ पर पहुंची है। तो इनकम ओवरऑल काफ़ी अच्छी है। एक्सपेंस देखोगे इसके बाद जो कंपनी ने खर्चे किए भी, तो करंट क्वार्टर के दौरान जो एक्सपेंसेस रहे हैं अभी एक हज़ार छः सौ चार करोड़ के, जो प्रीवियस में क्या थे भी एक हज़ार दो सौ बहत्तर और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में एक हज़ार बारह करोड़ के। ईयर टू ईयर इसके एक्सपेंस में जंप है एंड क्वार्टर टू क्वार्टर भी एक्सपेंस में जंप है, बट रिवेन्यू अब की बार फिर एक्सपेंस से ज़्यादा है, वही मतलब कंपनी ने फिर से प्रॉफिट बनाया है। तो चलिए देखते हैं net profit for the period. तो अब की बार जो नेट प्रॉफिट रहा है अभी वो क्या है, लगभग एक हज़ार तीन सौ इक्यासी करोड़ का, जो प्रीवियस में छः सौ बारह करोड़, छः सौ चवालीस करोड़ का, करोड़ था, यानी कि year to year and quarter to quarter भी कंपेयर करोगे तो इसका जो प्रॉफिट है वो ऑलमोस्ट हमें हंड्रेड परसेंट प्लस ग्रो करते हुए नजर आए हैं, डबल प्रॉफिट हुए हैं भाई। तो काफ़ी शानदार डाटा है। और प्रीवियस हाफ ईयर से आप लोग कंपेयर करोगे आपकी बार तो ग्यारह सौ अड़तालीस करोड़ से दो हज़ार पच्चीस करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने बनाया भाई। इसके अलावा आप लोग देखोगे भी इसका जो अर्निंग पर शेयर है यानी कि ईपीएस वो रहा है अभी पाँच रुपये अट्ठावन पैसे, जो प्रीवियस में दो इकसठ था और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में दो बावन। इसके अलावा आप लोग देखोगे भी ये एसेट्स वगैरह है जो है एसेट और जो लाइबिलिटीज़ है, ये आप लोग एक बार वीडियो को पॉज करके देख लेना। तो एसेट्स तो देखो भी पीछे के मुकाबले जो इसकी है वो इंक्रीज ही हुई है, ठीक है। और बोरोइंग की अगर बात करें कंपनी के ऊपर डेट वगैरह, तो वो यहाँ पर आप लोग देखोगे पीछे के मुकाबले कंपनी ने जो अपना डेट अभी वो कम किया है, ठीक है। यहाँ से भी देखो short term and long term दोनों जगह पर अपना डेट कम किया है। और ये कैश फ्लो स्टेटमेंट से इन्हें भी आप लोग देख लेना, नोट जरूर पढ़ना भी अगर आपके पास कंपनी के शेयर हैं तो, ठीक है। चलिए अब देखते हैं इसका इम्पैक्ट कैसा रहेगा। चलिए अभी मार्केट एस्टिमेट से कंपेयर करते हैं भाई इसका अर्निंग पर शेयर यानी कि ईपीएस तो अवेलेबल नहीं है, बट जो इसका रिवेन्यू है ना वो अवेलेबल है। रिवेन्यू कितना एक्सपेक्ट किया गया था और आया कितना है, तो रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस कितना अभी लगभग उन्नीस सौ पिचहत्तर करोड़ और एक्सपेक्ट किया गया था अभी चौदह सौ करोड़ का। तो रिवेन्यू के मामले में तो इसने इसको बीट किया है, काफ़ी अच्छी बात है। तो इम्पैक्ट बिल्कुल पॉजिटिव रहना चाहिए भाई, रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे हैं। और इसके अलावा कुछ पूछना तो भी कमेंट में पूछ सकते हो। Thank you for watching the video.